Hey guys, good evening, welcome to use of time by anupriya anand. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। अगर आप किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हो तो इस चैनल को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो ध्यान से सुनिए, इसमें डेली करंट अफेयर और general awareness की क्लास मिलेगी आपको, जिसमें सारे क्वेश्चंस टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, तैयारी जोरदार करनी है तो। चलिए समय को व्यर्थ ना करते हुए आज के टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस को देखते हैं। ध्यान से देखिए सवाल, संसाधनों के अधिक उपयोग को लोक त्रासदी कहा जाता है, इसका प्रतिपादन किसने किया था बताइए। संसाधनों के अधिक उपयोग को लोक त्रासदी कहा जाता है, इसका प्रतिपादन किसने किया था? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा गेरे हार्डिन ने। किसने किया था इसका प्रतिपादन? गेरे हार्डिन ने। इसलिए ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तीन, राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है बताइए। राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो बारह जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, याद रखना है। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चार, सबसे अधिक ऊंचाई समुद्र तल से चार हजार चार सौ ग्यारह मीटर किस एयरपोर्ट की है बताइए। सबसे अधिक ऊंचाई, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि डाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट। कौन सा एयरपोर्ट? डाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट। सबसे अधिक ऊंचाई है किस एयरपोर्ट की? तो डाओचेंग, डाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट की, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पाँच, वन्य जीव संरक्षण यानी कि वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अधीन किस जीव का संरक्षण किया जाता है बताइए। इसका सही आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि शाही वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अधीन शाही जीव का संरक्षण किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर छः, पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है बताइए। पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से, वो जो उसके मौजूदगी में निरंतर रहता है तो वो वायु में रंगहीन हो जाता है उसकी मौजूदगी से, बताइए किसकी मौजूदगी से? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति में, याद रखना है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सात, not gate किसके द्वारा क्रियान्वित किया जा सकता है बताइए। Not gate किसके द्वारा क्रियान्वित किया जा सकता है? तो एकल ट्रांजिस्टर द्वारा। किसके द्वारा? एकल ट्रांजिस्टर द्वारा। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर आठ, भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत क्या है बताइए।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ है। क्या है? राज्यों का संघ है। तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर नौ, मृदा के कटाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को क्या कहते हैं? बताइए। मृदा के कटाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे कहा जाता है वनीकरण। क्या कहा जाता है? वनीकरण। याद रखना है, ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दस, दृष्टि के अस्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? बताइए। दृष्टि के अस्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि परिदर्शी का सिद्धांत है। ऑप्शन नंबर सॉरी परिदर्शी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर दो ये है ना, ये होगा सिनेमा होगा। ऑप्शन ये तीन है, ऑप्शन नंबर दो होगा सिनेमा, याद रखें। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर ग्यारह, वायु की क्वालिटी को बिगाड़ने के लिए जिम्मेदार कण जिनके कारण महत्वपूर्ण शरीरांगों को क्षति पहुंचाती है, उनका वर्णन किस रूप में किया जाता है? बताइए। उनका वर्णन जो है किस रूप में किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, इसका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बारह, मिलिंद पान्हो क्या है? बताइए। मिलिंद पान्हो क्या है? तो इसका सही आंसर होगा बौद्ध पाठ। मिलिंद पान्हो जो है ये बौद्ध पाठ है, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तेरह, निम्नलिखित में से किस लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई? बताइए कौन सी लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई? तो दोस्तों ट्राफलगर की लड़ाई में। कौन सी लड़ाई में? ट्राफलगर की लड़ाई में, याद रखना है। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई? तो, तो कौन सी लड़ाई? ट्राफलगर की लड़ाई, याद रखें। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चौदह, हार्मोन के रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन का उदाहरण बताइए। हार्मोन के रूप में जो काम करते हैं वो प्रोटीन का नाम क्या है? तो ऑक्सीटोसिन। क्या नाम है? ऑक्सीटोसिन। इसीलिए ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पंद्रह, सामान्य शंबू का वसा एक लिसलिसे पदार्थ का स्राव करता है जिसका हृदय प्रत्यारोपण में प्रयोग किया जा सकता है। इस पदार्थ में मौजूद यह विलक्षण रासायनिक यौगिक क्या है? बताइए। सवाल ध्यान से सुनिएगा। कहा गया है कि सामान्य शंभू का वसा एक लिसलिसे पदार्थ का स्राव करता है जिसका हृदय प्रत्यारोपण में प्रयोग किया जा सकता है। इस पदार्थ में मौजूद यह विलक्षण रासायनिक यौगिक क्या कहलाता है? तो दोस्तों ये कहलाता है डाई हाइड्रोक्सीफिनाइल एलेनिन। क्या कहलाता है? Di hydroxy phenyl alanine. Option number चार आपका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सोलह क्या कहता है, ध्यान से देखिए। विगत में सेवा क्षेत्र के अंशदान से सकल घरेलू उत्पाद के सही विकल्प का चयन कीजिए। विगत में सेवा क्षेत्र के अंशदान से सकल घरेलू उत्पाद के सही विकल्प का चयन कीजिए। जीडीपी के सही विकल्प का चयन कीजिए। बताइए क्या होगा इसका आंसर। दोस्तों इसका सही आंसर होगा वर्ष 2011 से 12 जीडीपी संतावन दशमलव जी शून्य शून्य प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सत्रह, मध्यम रेंज के मौसम पूर्वानुमान के लिए भारत द्वारा सबसे पहले कौन सा सुपर कंप्यूटर खरीदा गया? बताइए। मध्यम रेंज के मौसम पूर्वानुमान के लिए भारत द्वारा सबसे पहले कौन एक सा सुपर कंप्यूटर खरीदा गया? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि क्रैक्स एम पी फोर्टीन, यानी कि ये ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर अठारह, जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहते हैं? बताइए। जनसंख्या के अध्ययन को कहते हैं जनसांख्यिकी। क्या कहते हैं? जनसांख्यिकी। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। जनसंख्या के अध्ययन को जनसांख्यिकी कहते हैं। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर उन्नीस, जुरैसिक काल का माना गया पूरी तरह तैयार वृक्ष फॉसिल कहाँ पाया गया? बताइए। तो दोस्तों ये पाया गया कहाँ पर? तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़। कहाँ पर? छत्तीसगढ़। तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बीस, पारिस्थितिक प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? बताइए। पारिस्थितिक प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? पादप होते हैं प्राथमिक उत्पादक। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर इक्कीस, उपराष्ट्रपति क्या होता है? यहाँ सवाल में पूछा गया है कि उपराष्ट्रपति होता है क्या? तो सांसद नहीं होता है, सांसद का सदस्य उपराष्ट्रपति नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बाईस, ध्यान से देखिए। सवाल नंबर बाईस में क्या पूछा गया है कि एचआर में एचआर के लिए किस, एचआर किसके लिए है, एचआर के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि हॉरिजॉन्टल रूल। एचआर किसके लिए है? हॉरिजॉन्टल रूल के लिए। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तेईस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? कहा गया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि साइमन कमीशन पर आधारित था, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चौबीस, ब्रेड बनाने के लिए आवश्यक घटक क्या है? ब्रेड बनाने के लिए आवश्यक घटक क्या है? मैदा और खमीर, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर 25, निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? एड्रीनलिन को। किसको? एड्रीनलिन को। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर 26, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन कहाँ स्थित है? बताइए, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में स्थित है, याद रखना है। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सत्ताईस, वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना किसने की थी? बताइए, वर्ष 1914 में। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि चंपाकरमन पिल्ले। किसने की थी? चंपा करमन पिल्ले ने की थी। वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन की स्थापना की थी चंपा करमन पिल्ले ने। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर 28, मलेरिया किसके द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अंतरित किया जाता है? मलेरिया जो है किसके द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अंतरित किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा एनाफिलीज मच्छर द्वारा। किस किसके द्वारा? मच्छर द्वारा। वो कौन से मच्छर द्वारा? तो एनाफिलीज मच्छर द्वारा है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर उनतीस हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और जितना शेयर कर सकते हो शेयर करो वीडियो को। अगर आपकी नज़र में कोई भी स्टूडेंट है जो competitive exams की तैयारी कर रहे हैं तो उन तक ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं सारे टॉप सिलेक्टेड क्वेश्चंस है एग्जाम्स में आने वाले। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो अभी तक तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा दिख रहा होगा, सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर देंगे। उसके बाद आपको एक घंटा दिखेगा, उस घंटे को प्रेस कर दीजिए और ऑल में क्लिक कर देना। उससे क्या होगा, मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी और आपकी तैयारी जोरदार होती रहेगी। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सवाल नंबर उनतीस ध्यान से देखिए, दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? कहा गया है कि दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे कौन? तो केसी पंत। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तीस। इससे पिछली वीडियो को देखना चाहते हो तो ऊपर एक ऐसा आई बटन दिख रहा होगा आपको, आई बटन को प्रेस करके इससे जस्ट पिछली वीडियोस को आप देख सकते हो और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको भी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, वहां पे देख सकते हो। प्लेलिस्ट में जाकर मनचाही टॉप सिलेक्टेड क्वेश्चंस देख सकते हो आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और अगर आप मुझे टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हो तो उसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और या फिर टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हो use of time by anupriya anand, वहाँ पे आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए और डेली के क्वेश्चंस को पढ़ा कीजिए, तैयारी जोरदार होती रहेगी। सवाल नंबर तीस देखिए ध्यान से, भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र क्या बढ़ाने के लिए स्थापित किए गए थे? बताइए, भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र क्या बढ़ाने के लिए स्थापित किए गए थे? तो इसका सही आंसर होगा विदेशी निवेश। क्या बढ़ाने के लिए? विदेशी निवेश बनाने के लिए स्थापित किए गए थे। तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thank you friends, thanks for watching my video.